सूरमा भाई, उन्होंने भागने की बहुत कोशिश की होगी। अब ये औरतों की जबान है, बहुत कोशिश करी, बहुत कोशिश करी, मगर ये भागने दूं तो भागे साले।
हाँ।
तगड़ा जो निकला, निकला है तो दिया उल्टे हाथ का रैंपटा के जाते किधर। लंबू जो निकला है तो पकड़ के, पकड़ के खींचिए टांग के फोन ए फ्रेंड के जनता की आवाज।
शायर इनकलाब जोश मलिहाबादी की एक मशहूर रुबाई है, गुंचे तेरी सादगी पे दिल हिलता है, सिर्फ एक तबस्सुम के लिए खिलता है। गुंचे ने कहा इस चमन में बाबा, ये एक तबस्सुम भी किसे मिलता है। मुबारक हैं वो लोग जो आंसुओं को कहकहा बनाते हैं, जो इस दुख दर्द की दुनिया में मुस्कुराहटें जगाते हैं। अदब में अजीम बेग चुग़ताई, फितरत बुखारी, अकबर इलाहाबादी ने जो काम किया वही काम फिल्मों में याकूब साहब ने, गोप साहब ने और हमारे आज के फ़नकार jagdeep साहब ने अंजाम दिया। तंज़ो ज़राफ़त की तारीख़ बहुत लंबी है। इस तारीख़ का एक ज़िंदा किरदार jagdeep है, जिन्होंने अपनी दुखों को मुस्कुराहटों में तब्दील किया। वो हमारी आज की महफिल में रौनक अफरोज़ है।
आदाब अर्ज़ है। उर्दू बड़ी अजीम ज़बान है, हम सबकी ज़बान है, जहान की ज़बान है। अभी कितनी अच्छी रुबाई पढ़ी निदा साहब ने। मुझे एक शेर याद आता है, या तो दीवाना हंसे या तू जिसे तौफीक दे, वरना इस दुनिया में आकर मुस्कुराता कौन है।
वाह।
मुस्कुराहट निदा साहब बड़ी कीमती चीज़ है। और ये, ये फ़न जो है इसको सिर्फ जोकर तक ही महदूद रखा है लोगों ने, हालांकि ज़िंदगी का बहुत अहम शोबा है ये हंसाना
जी हाँ। हंसना हंसाना मुस्कुराहट बांटना एक इबादत है।
बांटना आ,
मुझे याद आ रहा है कि एक मुशायरे में मैं एक शेर पढ़ के उत-, उतरा था, घर से मस्जिद है बहुत दूर, चलो यूं कर लें, किसी रोते हुए बच्चे को हंसाया जाए।
वाह।
कई दाढ़ियों ने मुझे घेर लिया और मुझसे पूछा कि आप क्या कहना चाहते हैं, क्या बच्चा मस्जिद से बड़ा है? मेरा जवाब था, कौन बड़ा है कौन छोटा है इसका मुझे इल्म नहीं है, लेकिन ये ज़रूर जानता हूँ कि मस्जिद को इंसान के हाथ बनाते हैं और बच्चे को भगवान के हाथ सजाते हैं।
वाह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब।
तो खिदमत खल्क भी किसी रूप में हो, मुस्कुराहट बांटने के रूप में हो, या गाना सुनाकर बहलाने के रूप में हो, या कबूतरों को दाना खिलाने के रूप में हो, वो इबादत है।
वाह वाह,
और आप भी इसी फ़न की इबादत के एक इबादत गुजार हैं। आपने ज़िंदगी भर मुस्कुराहटें बांटी हैं। अंदर का हाल खुदा को मालूम है कि इस मुस्कुराहट के पीछे आंसुओं का कितना ज़ख़ीरा है।
आह, बहुत खूब बात कही। इस आंसुओं के ज़ख़ीरे से मुझे याद आया, एक ख़त मुझे ए, मेरे चाहने वाले ने भेजा, जिसे फ़ैन कहते हैं।
जी। जी।
वो एक पोस्ट कार्ड था, उसमें ये लिखा हुआ था कि लगता है मुझे दुनिया में जीने का कोई अधिकार नहीं है, आपको देखता हूँ, हंस लेता हूँ, धन्यवाद।
वाह।
ना उन्होंने मुझसे तस्वीर मंगाई, ना ख़त का जवाब मंगाया। आप सोचिए, हमारे इस हिंदुस्तान में कितना दुख और दर्द है, और उसमें ये ख़त जब मैंने पढ़ा तो मैं दस मिनट तक खामोश हो गया और एक आध मिनट में रोया भी।
वाह।
मुझे अपना बचपना याद आ गया कि मैं भी कभी दुख दर्द के समंदर से निकल कर आया था।
वाह। वाह।
और मुझे मेरी वालदा का एक शेर याद आया। तूफान आया था बम्बई में बहुत बड़ा, और अंधेरी से हम पैदल जा रहे थे, रेलें बंद हो गई, सब कुछ टूट फूट गया था, पैदल चल रहे थे।
जी।
मेरी माँ बुर्का पहने हुई थी और मैं बहुत छोटा था, आठ साल का हूँगा मैं। और एक सितम पर सितम जैसे हो जाता है ना, एक टीन का टुकड़ा उड़कर मेरी वालदा के पैर पर लगा और खून का फवारा ऐसे निकल पड़ा।
ओह।
और उन्होंने फ़ौरन, मैं घबरा गया और वो साड़ी को फाड़ कर उन्होंने बांधा और चलते चलते रुक गया। मैंने कहा नहीं अम्मा नहीं जाते, हम पैदल जा रहे थे, भिंडी बाजार जा रहे थे, नहीं जाते हम आगे। तो उन्होंने एक शेर पढ़ा, बेटा नहीं नहीं ऐसा नहीं करना है। उन्होंने कहा वो राही क्या जो थक कर बैठ जाए, वो मंजिल क्या जो आसानी से तय हो।
वाह।
चलो बेटा, चलना जिंदगी है, रुकना नहीं कभी जिंदगी में। मैं चलता गया चलता गया और आज तक यहाँ बैठा हूँ आकर।
यही बहुत बड़े हौसले की बात है।
ये ये अशार, ये शेर जिन लोगों ने कहे हैं, उन्होंने इबादत की है, इबादत की शक्ल में शेर कहे हैं, चाहे वो उर्दू में कहे हों, हिंदी में कहे हों, उर्दू की बड़ी खिदमत है।
बजाय वेरी
तो इस एक शेर ने मेरी ज़िंदगी को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। उर्दू के बड़े एहसानात हैं, हमारी इंडस्ट्री पर बड़े एहसानात हैं। देखिए उर्दू से कितने लोग यहाँ इंडस्ट्री में आए हैं।
बजाय
मिसाल के तौर पर बी आर चोपड़ा हमेशा कहते हैं अपनी फिल्म के सेंसर सर्टिफिकेट में, फिल्म इन उर्दू।
अच्छा,
रामानंद सागर, उन्होंने एक, एक वो लिखी थी किताब, और इंसान मर गया। <laughs> जब भी मैं उनसे मिलता हूँ तो उनसे कहता हूँ और इंसान मर गया, तो नॉवेल का नाम था, तो लोग हंसते हैं कि और इंसान मर गया, हंसते क्यों हैं?
उनके नॉवेल का नाम है।
बड़े दुख दर्द का वो एक मामला था, लेकिन उर्दू ने उनको इंट्रोड्यूस किया। आज वो रा, रामायण बनाते हैं, महाभारत बनाई चोपड़ा साहब ने, लेकिन उन्होंने राही साहब को लिया राइटर, उर्दू के राइटर हैं, लेकिन नहीं, वो हिंदी भी लिखते हैं।
जी।
लिटरेचर, अदब, जहन, दिमाग, रूह तो एक ही हुआ करती है ना।
बजाय jagdeep साहब, आपने जिन बड़े बड़े नामों का जिक्र किया है, इन्हीं नामों में एक नाम Rajendra Singh Bedi का भी है।
बहुत पेश पेश है।
ये वो अहद है जबकि उर्दू तहज़ीब और उर्दू कल्चर चारों तरफ फैली हुई थी। फ़िल्मों में मुकालमे, फ़िल्मों में गाने वो लिखते थे जिनको लिखने का शऊर भी होता था। और आपने बेदी साहब के साथ भी काम किया है। और jagdeep साहब, आपकी अदाकारी की एक खुसूसियत ये भी है कि मुकालमों की अदायगी, आपने कुछ डायलेक्ट्स और बोलियों में अपनी अदायगी का जादू जगाया है। जैसे सूरमा भोपाली में भोपाल का ख़ास एक डायलेक्ट है, बोली है।
जी जी।
फिर करखनदारी मतलब जामा मस्जिद, दिल्ली की जामा मस्जिद में बोली जाने वाली ज़ुबान, उन, उनकी सीढ़ियों से जो बहुत बड़ी ज़ुबान मानी जाती है। तो मैं ये चाहता हूँ कि बेदी के ताल्लुक़ से जो इन फिल्मों में आपने काम किया उनमें अदायगी कितनी इम्पोर्टेंट है।
देखिए, मैं बेदी साहब के बारे में बहुत बड़ा एक सब्जेक्ट है वो, मुख्तसर ये कह सकूँगा कि वैसे राइटर बहुत कम रह गए हैं।
जी।
यहाँ तक कि मैं समझता हूँ आज जो फिल्म बनी शोले, जो एक लैंडमार्क कहा जाती है, एक फिल्म आई थी मधुमती, उसमें सीन था दिलीप कुमार जो हैं वो पीछे खड़े हुए हैं और जॉनी वॉकर जो हैं उनकी वो कह रहे हैं कि वो बकवास आदमी है, ये है वो, वही सीन है शोले में जो मैंने आपने कहा ना अभी, वो धर्मेंद्र अमिताभ बच्चन खड़े हुए, तो ये Literature था, उसकी कॉपी भी करिए तो आज शोले में है, अजीम है।
वाह। जी। जी। जी हाँ। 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 जी हाँ, फरमाए। जी। जी, जी। तो आप मुकालमों, मुकालमों की अदायगी जब आप करते हैं तो उसमें किन बातों का ख़ास ख्याल रखते हैं?
तो ये जहन
जैसे आपने सूरमा भोपाली, अगर एक तबर्रुकन अगर आप एक दो डायलॉग उसके सुना दें।
अब मैं बिल्कुल सुनाऊंगा थोड़ी देर के बाद। मैं ये बता रहा हूँ कि उर्दू ने कितना कितना कुछ इंट्रोड्यूस किया है लोगों को।
जी।
मिसाल के तौर पर मैं बैठा हुआ हूँ, मेरी पहली फिल्म थी बी आर चोपड़ा साहब की अफसाना, तीन रुपये रोज़ पर मैं वहाँ ताली बजाने के बच्चों में गया था, नौ साल का था।
बजा अफसाना।
तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक उर्दू का कुछ डायलॉग आ गया है कि शहंशाह सलामत कदम रंजा फरमाते हैं वगैरह वगैरह। तो बेचारे गुजराती मराठी लोग बच्चे थे वहाँ बैठे हुए, तो किसी ने कहा कि वो यश चोपड़ा असिस्टेंट असिस्टेंट डायरेक्टर थे उसमें, कि भाई इसमें ये डायलॉग कोई बोल सकता है बच्चा?
जी।
तो मैंने बाजू वाले पड़ोसी बच्चे से पूछा कि भाई अगर बोलूँगा तो क्या होगा? कहने तीन के छः मिलेंगे, छः रुपये।
हाँ।
अरे मैंने कहा मैं बोलूँगा। कहने बोलो। मैंने फ़ौरन बोल दिया। कहने बच्चे को दाढ़ी लगाओ। <laughs> मेरी पहली फिल्म अफसाना, यानी उर्दू का एहसान, मैं, मैं मशहूर हूँ उर्दू का।
वाह। ज़ाहिर है।
तो ये और उर्दू बोलने वाला जो है तकरीबन हर लहजे को अपना लेगा, उसमें इतनी मुर्कियां हैं, इतनी लहजे हैं कि वो उसको आसानी से अपना लेगा।
अच्छा है, बहुत अच्छे।
मुझे याद आता है एक वाक़या, एक फिल्म बन रही थी रेलवे प्लेटफॉर्म, उसमें सुनील दत्त साहब हीरो थे, पंजाब के हैं।
जी।
पंजाब ने कितने उर्दू के अजीम लोग दिए हैं।
बहुत बड़ा एहसान है पंजाब का।
जी जी, आऊँगा वहाँ पर, मैं वहाँ पर आऊँगा।
जी।
तो एक फिल्म बन रही थी रेलवे प्लेटफॉर्म, तो रमेश साइकिल साहब उसके डायरेक्टर थे, उर्दू के बड़े मद्दा, शहीद बनाई थी दिलीप साहब के साथ वगैरह वगैरह।
जी हाँ।
तो उसमें मैं काम कर रहा था गेस्ट artist में, एक पॉकेट मार का रोल पॉकेट मार। तो उन्होंने कहा कि इनसे मिलिए, ये हमारी फिल्म के हीरो हैं।
जी।
मैंने देखा सुनील दत्त साहब को तो मैं हैरान हो गया कि आप इस फिल्म में, हाँ कहने मैंने वो छोड़ दिया रेडियो सिलोन। हुआ यूँ था कि एक फिल्म बनी थी दो बीघा ज़मीन, तो उसका प्रीमियर हुआ था मेट्रो सिनेमा में।
अच्छा।
तो वहाँ पर वो सबका इंटरव्यू ले रहे थे कि फिल्म कैसी है, फिल्म कैसी है। उसमें मैंने एक रोल किया था लल्लू उस्ताद का। तो उन्होंने कहा कि सिलोन पर बच्चे का इंटरव्यू अभी तक नहीं आया, मैं तुम्हारा लूँगा इंटरव्यू। तो मेरी खोली पर माहिम आए थे, बड़े खिदमतगार थे, वो अब भी हैं। तो कहने लगे वो इंटरव्यू लेना है, वहाँ आ जाना सिनेमा, रियल सिनेमा पे। मैंने कहा ज़रूर हाजिर हो जाऊँगा, मगर वो इंटरव्यू नहीं हुआ। अचानक वो दिखे मुझे वो हीरो के रूप में। मैंने कहा आप फिल्म में कहाँ, मैं फिल्म में काम कर रहा हूँ इसमें रेलवे प्लेटफॉर्म में। तो उन्होंने कहा रमेश सहगल ने देखो तुम इनसे उर्दू बोलना सीखो। बड़ी शर्माई मुझे कि यार <laughs> इतने अच्छे इंसान हैं ये, मुझसे काफ़ी उम्र बड़े और बड़े अदब वाले आदमी हैं, और मैं उससे उर्दू कहना वो डायलॉग इनसे सीखो। मैंने कहा मैं माजरत चाहता हूँ। नहीं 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 नहीं, उनका ज़रा ठीक है, आप मुझे बेटा बताओ। तो वो कहना था कि भगवान तूने ये क्या किया, कुछ ऐसा डायलॉग था। तो मैंने कहा भगवान ये ये क्यों किया? कहने भगवान कैसे कह रहे हो? मैंने कहा भगवान। तो उन्होंने कहा भगवान, वो पंजाबी एक लहजा होता है, लहजे की बात कर रहा था, मैं माजरत चाहता हूँ उनसे।
हाँ हाँ हाँ।
तो मैं बहुत देर तक उनसे कहता रहा भगवान, कहने यार बड़ी आसानी से तुम कहते हो भगवान। मैंने कहा क्या करूँ? तो ये, <laughs> ये एक वाक़या मुझे याद आ गया था। तो मैंने कहा तो ये ये सफ़र चलते चलते एक मकाम पर ऐसे पहुंचा कि किस्मत का खेल बनी फिल्म, और फिर एक फिल्म बनी मदर इंडिया।
जी। जी हाँ।
यादें अब चल रहा, यादों का एक सिलसिला चल रहा है तो सुना रहा हूँ।
जी।
तो महबूब साहब ने बनाई, गुजराती थे वो, लेकिन अदब के दिल दादा शौकीन, चार चार राइटर उनके, वजाहत मिर्ज़ा और अली रज़ा और और कौन कौन से आह साहब।
वाह। जी।
तो वो एक महफिल बना के बैठा करते थे कि ये काम इनका है, लेकिन टेक्निक उनकी हुआ करती थी। तो उनके साथ मुझे काम करने का मौका मिला एक फिल्म में जिसका नाम था डंका।
जी।
वो निम्मी साहिबा बना रही थी, मगर कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ गए, तो महबूब साहब ने कहा मैं इसको कंप्लीट कर दूंगा। इस बहाने उनके साथ काम करने का मौका मिला। तो साहब वो पचास रुपये रोज़ पर मैं काम कर रहा था, बच्चा था, कुछ दस बारह साल की उम्र थी, ग्यारह साल की। तो जब शूटिंग ख़त्म हुई तो वहाँ के चिमन खान जो थे उन्होंने कहा कि पच्चीस रुपये आपको देंगे। मैंने कहा ये क्या है, मेरे लिए पच्चीस रुपये बहुत थे। मैंने कहा नहीं नहीं मुझे पच्चीस रुपये नहीं, पचास ही दीजिए। कुछ ऐसी चल रही थी बहस, तो महबूब साहब गुजरे वहाँ से, उन्होंने कहा भेजो इस बच्चे को। आवाज़ बड़ी दबंग थी उनकी। तो मैं उनके ऑफिस में गया, एक टेबल बड़ा सा और बड़े दबंग आदमी बैठे हुए, मैं पहुंचा वहाँ पर, अरे क्या क्या चल रहा था? मैंने कहा साहब वो मुझे पच्चीस रुपये दे रहे थे। अरे देखो जो चिल्लाता झगड़ा करता है फिर हम उसको अपनी फिल्म में नहीं लेते हैं। तो एकदम से मेरे दिल धक से रह गया और मेरे आंखों में आंसू से आ गया। और मैंने कहा महबूब साहब आप अपनी फिल्म के पहले पहले मैं ये कहलवाते हैं एक शेर, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। अगर आप काम नहीं देंगे तो क्या मुझे काम नहीं मिलेगा?
बहुत अच्छा।
मेरे आंखों से आंसू निकलने लगे और पत्ते की तरह वो कांपने लगे। अरे मेरे बाबा, ए भाई, ए बाबा, ए चिमन कांत, इसका पचास रुपया दे और तू मेरे हर पिक्चर में काम करेगा। ये ऐसे खुदा खुदा से खौफ करने वाले लोग थे जो आज जाने जाते हैं, मदर इंडिया फिल्म बनाते हैं, हिंदुस्तान की माँ को बनाते हैं, देखिए पेश करते हैं।
जी वेरी गुड, वेरी गुड।
ये ये लोग इसलिए याद हैं क्योंकि इनके दिल में खौफ खुदा था।
Rajendra Singh Bedi का एक बात मुझे याद आ रही है, उन्होंने एक फ़िल्म बनाई थी गर्म कोट।
जी जी।
Rajendra Singh Bedi की एक ब्यूटी ये थी कि वो जितने बड़े अदीब थे उतने ही बड़े फिल्मसाज और हिदायतकार भी थे, और वो अपने मिजाज की फ़िल्में बनाना चाहते थे।
बिल्कुल सही है।
तो गर्म कोट इत्तेफाक से फ्लॉप हो गई। तो लोगों ने कहा कि ऐसी फ़िल्म बनाइए जिसमें कोई बाज़ार में बिकने वाला अच्छा हीरो हो। तो उस ज़माने में भारत भूषण साहब काफ़ी पॉपुलर थे।
जी।
वो गए और दरवाज़े की घंटी बजाई, बाहर से अंदर से एक आदमी आया, उन्होंने कहा भारत जी हैं? उस आदमी ने कहा साहब भारत जी तो शिफ्ट हो गए। बेदी साहब मुस्कुराए, कहने लगे कमाल है, गर्म कोट मैंने बनाई और शिफ्ट हो रहे हैं भारत जी।
<laughs> बहुत
बेदी की शख्सियत में अजीब एक इम्तिजाज था आंसू और मुस्कुराहट का।
बिल्कुल सही कहा आपने। उन्होंने एक मर्तबा मुझसे कहा था, मैं काफ़ी अब दिल्ली दूर नहीं, मैं उनके साथ काम करने का मौका मिला, एक फिल्म बन रही थी जितने दूर उतने पास। तो उन्होंने कहा कि राइटिंग को लोगों ने ये समझ रखा है कि बहुत खेल है, वो नहीं समझते कि राइटिंग कितनी मुश्किल चीज़ है, लिखे जाते हैं लोग।
वो
उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा तुम मुझे बताओ, मेरे लिए आसान हो गई, क्योंकि मैं उसको एक दूसरे जाविये से देखता हूँ, आवाम के जाविये से देखता हूँ, अपने जाविये से देखता हूँ, हर जाविये से देखता हूँ। अब मुझे कप रख दीजिए, मैं कप के ऊपर एक अफसाना लिख दूंगा, कोई चीज़ रख, जैसे गालिब गालिब साहब के सामने एक, एक डली रख दी गई थी, सुपारी छालिया, उन्होंने अशार का एक बहाव कर दिया।
वाह, हाँ तो बजाय बजाय
तो ये ये लिटरेरी लोग थे, फिलबदी कहने वाले लोग थे, राजेंद्र कृष्ण थे, ख्वाजा अहमद अब्बास थे, राज कपूर बड़ा शोमैन माने जाते हैं, इंग्लिश और ये सब कुछ था, लेकिन जब अदब और लिटरेचर की बात आती थी, ख्वाजा अहमद अब्बास, Rajendra Singh Bedi, किशन चंद्र और बहुत से नाम हैं ऐसे, इस्मत चुगताई और बहुत से ऐसे नाम हैं।
राइट राइट जी हाँ, वाह, इस्मत आपा, इस्मत सादत हसन मंटो।
मंटो, क्या बात है उनकी, क्या क्या ये ये सब अब भी है, अब भी है, लेकिन ऐसा लगता है कि कुछ बेगाना हो गए अदब की दुनिया से लोग। क्योंकि क्या है कि नकार खाने में तूती के साथ कौन सुनता है, तो क्या था अदब वाले जो हैं उन्होंने थोड़ा सा किनारा कर लिया है। इसका मतलब ये नहीं है कि हिंदुस्तान अदब से खाली है, अदब से भरा हुआ है। ये कुछ गलत सियासत है जिन्होंने दूर कर रखा है। हमारे देश में बड़े अच्छे अच्छे राइटर हैं, आज आप भी हैं बैठे हुए।
इनायत है।
हाँ,
लेकिन आपने ज़ाहिर है अदबी शऊर के साथ जो अपनी अदाकारी पेश की, मेरे ख़्याल से उसमें डायमेंशन इसीलिए पैदा होता है कि आपका ताल्लुक़ मीर से भी है, गालिब से भी है, अकबर इलाहाबादी से भी है, Rajendra Singh Bedi से भी है और इसमें चुग़ताई से भी है। और ये जब आप क्रिएटिव प्रोसेस में होते हैं तो ये तमाम लोग आपकी अदाकारी में शामिल होते हैं, वो कैसे?
बिल्कुल यूँ यूँ कहिए कि जैसे घुट्टी में पी लेता ना आदमी। बचपन में मैं अक्सर रात के चार चार बजे तक इनके अफसाने, नॉवलें ये सब पढ़ता था।
वाह
उसके अलावा कुदरत ने मुझे ज़िंदगी के स्कूल में शामिल कर दिया था, जो मैं सड़कों से आया। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, एक रुपया मेरे सामने पड़ा हुआ था। मैंने कहा था चोरी नहीं करना बेटा, कभी झूठ ना बोलना।
वाह।
ये कहने की बातें हैं, लेकिन हमको अमल सिखाया, उस अमल पे चले यहाँ तक पहुँचे। एक रुपया सड़क पर पड़ा हुआ था और हम चार वक्त के भूखे होंगे, तो मैं देख रहा हूँ उस रुपए को कि इसको उठा लूँ कि ना उठा लूँ। लगा कि ये गैर का है, मैं कैसे उठा लूँ। एक बच्चा आया, उसको लेके चल दिया।
वाह।
हम एक होटल में एक बहुत अच्छे मेहरबान हमारे थे, वहाँ से हम सूखे हुए पाव ले आते थे, जिन बम्बई के ज़बान में जो पाव कहते हैं, और मिर्चें उसको पत्थर पर पीस के खा लेते थे। तो ये जो चीज़ें थी, साबुन बेचा मैंने, कंघी बेची मैंने, अपने बचपन के खिलौने सड़क पे बेचे मैंने। मेरे वालिद बैरिस्टर थे।
मुशाहिदा और तजुर्बा,
तजुर्बा वो अल्लाह ने दिया, कुदरत ने दिया। जोश साहब मेरे वालिद के, जब उनके उसमें है यादों की बारात में जिक्र है मेरे वालिद का कि जब दतिया में जाते थे, बैरिस्टर थे वो।
अच्छा।
ये दूसरी बात है कि वक्त ने करवट बदली, हम सड़क पर आ गए, कोई बात नहीं, सड़क अब यहाँ पहुँच गए तो कोई बात नहीं है।
हाँ,
लेकिन ये कि झूठ नहीं, चोरी नहीं, दगाबाजी नहीं, इस चीज़ ने नवाजा। जो इस चीज़ से आज दिल तंग हो गए हैं कि भाई ईमानदारी पे नहीं करती, ईमानदारी पे करती है और यहाँ तक पहुँचाती है।
वजह बहुत सही फरमाया। मुझे आपको देखकर JAGDEEP JI चार्ली चैपलिन का एक वाक़या याद आता है कि चार्ली चैपलिन की मदर जो थी, वालिदा, वो स्टेज पर गाती थी।
जी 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 उनका गला ख़राब हो गया था।
इत्तेफाक से एक बीमार थी वो, और एक नोट पर आकर उनकी आवाज़ टूटती है।
जी जी जी
चैपलिन पाँच साल का बैठा हुआ है, माँ की हूटिंग हो रही है, और दूसरे दिन देखते हैं सड़क पर वही चैपलिन खड़ा हुआ है
उसी स्टेज पर तो अंडे फेंक रहे थे।
उसी स्टेज पर, और वहाँ पर चैपलिन उसी गाने को गा रहा है और जहाँ आवाज़ टूटी थी उसकी मिमिक्री करता है और पैसे मिल रहे हैं।
<laughs> आके उन्होंने जो लोरी की सूरत, देखिए माँ की दुआओं का क्या असर होता है कि इंसान कैसे कैसे बन जाता है। तो ये हमारी वालदा भी, उन्होंने उर्दू को मेरे अंदर उतारा, मीर अनीस, उनके मरसिए और ये सब चीज़ें हैं।
वाह।
तो आ, आ, उर्दू के कुछ आप हिंट दीजिए।
ब, ब, वो है कि किसी का मशहूर शेर है कि मुस्कुराने की बात करते हो, किस ज़माने की बात करते हो। आपने अपनी फ़नकारी के ज़रिए से किस ज़माने को आज का ज़माना बनाया है और फ़िल्मों में अपनी अदाकारी की इनफिरादियत का जादू जगाया है। मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे कि Rajendra Singh Bedi की जिस फिल्म में आपने काम किया, तो Rajendra Singh Bedi को आपने एज ए पर्सन कैसे पाया?
बेहतरीन इंसान थे वो।
अच्छा।
जितने जोक उनको याद थे शायद ही किसी को याद हो।
जी। अच्छा।
पान खाते थे और मैं माफ़ी चाहता हूँ, सिगरेट भी पीते थे। मैं पीता हूँ भाई, सिगरेट पीता हूँ। बहरहाल वो एक फिल्म थी उनकी, अब दिल्ली दूर नहीं, जो लिख रहे थे।
जी जी।
तो मैंने उनसे कहा था कि मैं दिल्ली की कारखानदारी जबान बोल रहा हूँ। अबे क्या कर रहा है, कहाँ जा रही है, क्या को हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है।
जी।
कहने ठीक है अपनी तरफ से लगाना भैया टुकड़े। <laughs> मैंने सिंपल लिख दिए हैं, वो बहुत प्यार करते थे मुझे।
हाँ।
तो ये उन राइटरों की एक बात होती थी कि ये आदमी, जैसे लता जी को कह दिया जाए कि आप गाना गाइए, वो अपनी तरफ से एक मुर्की लेंगी, आप लेना।
जी। जी जी।
मैंने धुन बना दी। तो उसमें एक डायलॉग था कि हम शमशान में रहते हैं, याकूब साहब और मैं, कि हमें कोई यहाँ ला के ले भस्म भी नहीं करेगा, पाकेट मारे हम दोनों, शमशान में रहते हैं, दिन में क्या किया तुमने और हमने क्या किया वो सुनाते हैं।
जी। जी जी। जी।
कहने बेटा तूने क्या किया? मैंने कहा मैंने पाकिट तो मारा उस्ताद, लेकिन क्या हुआ कि इसके अंदर चमन्नी निकली और खाने के लिए चने मैंने जो हाथ डाला तो वो भी ठुर्रे थे। तो डायरेक्टर ने कहा, वो पंजाबी थे बेचारे, कहने ठुर्रे हो रहे क्या कह रहे हो यार तुम? <laughs> याकूब साहब बहुत ऐसे कहने दिल्ली में बड़ा अच्छा लगेगा ये, कहने दो इसको। ये पुराने artist याकूब साहब, टाइमिंग, टाइमिंग की बात, कहने कहने दो इसको, क्या अच्छा है तुमने रिहर्सल में कह दिया।
वाह वाह वाह
बेटा जब ये जब जब ठुर्रे तुम कहोगे ना तो जरा बेतक के मेरी तरफ देखना ही हूँ क्या मैंने कुछ गलत कह दिया, तो मैं ऐसे देखूंगा। तो उसमें क्या होगा कि जो लोग हंस रहे थे ना, वो एक गैप मिल जाएगा हंसने का, टाइमिंग का। इस टाइमिंग को वो लोग जानते थे। फिर कहने उसके बाद मेरी लाइन है, उस पर हंसेंगे तो तुम ऐसा करना, फिर मैं ऐसा करूँ, एक पॉज देंगे। ये पॉजेज जानते थे। आज तो खामा का कलाप बजाते हैं ना हंसने के लिए, हाँ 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 कह कह डालते हैं, जहाँ हंसने की बात भी नहीं है।
वाह। हाँ।
तो इन लोगों को मालूम था कि ये सच्चा है, ये अच्छा है, ये यहाँ हंसेंगे लोग, ये टाइमिंग जानते थे वो लोग, जो आज गायब है, जो गुम है, खामा खा बके जाते हैं, रात को कुछ कह दिया हंस लिए, अपने आप में कुछ ऐसा सा हो गया है। और जो आपने कहा कि ये ये जो गंभीरता, जो मैं एक मिसाल देता हूँ, मैं एक मिसाल देता हूँ, एक फिल्म बन रही थी धोबी डॉक्टर, नाम अजीब सा लगता है, बहुत अच्छी कहानी थी।
जी। जी। अच्छा। हाँ।
एक धोबी का बेटा है, उसकी बहन बीमार आई हो गई, ताउन आ गया, प्लेग आ गया गांव में, लोग मरने लगे, मेरी बहन भी मर गई, मैं रोता हूँ। छोटा किशोर कुमार बना था मैं, और छोटी आशा पारेख जो थी वो छोटी हीरोइन बनी थी, और मेरी बहन का किरदार किसी और ने किया था।
वाह।
तो मैं बहुत रोता हूँ और बाप से कहता हूँ कि यहाँ डॉक्टर क्यों नहीं आता बेटा, नहीं आता, कहते मुझे बनाइए डॉक्टर। कहता बेटा ख्वाब की बात करता है, मैं धोबी हूँ, तुझे डॉक्टर कैसे बनाऊंगा। और एक अच्छा आदमी आता है वो डॉक्टर बना देता है, किशोर कुमार ने बाकी का रोल किया था। मैं रोने का रोल कर रहा था, यूं चुटकी बजाओ मैं रोता था, रियल रोता था, विदाउट ग्लिसरीन।
वेरी गुड।
तो शक्ति सामंता उस वक्त वहाँ कुछ देख रहे थे और उन्होंने बिमल रॉय से कहा कि आपको एक बच्चे की तलाश थी लल्लू उस्ताद के किरदार में, वो धोबी का ज़मीन में जो कॉमेडी कैरेक्टर था। तो उन्होंने बिमल दादा ने वो रशेस देखे धोबी डॉक्टर की, तो उन्होंने कहा कि हाँ ये बच्चा भेजो उस किरदार के लिए। और मैं गया, मैं फ़ैन था उनका, पिक्चर देखी थी उनकी वो परिणीता। तो मैं गया, मैंने वो बातचीत की उनसे, उन्होंने कहा इसमें काम करना है, ढाई सौ रुपये मुआहिदा हुआ। उन दिनों ऐसे ही पैसे हुआ करते थे, बल्ला सानी को पाँच हज़ार रुपये पूरी फिल्म के, मुझे ढाई सौ रुपये। तो खैर बड़ी, लेकिन बड़े अच्छे लोग थे। थर्ड क्लास में हम गए, साढ़े तीन दिन लगे कलकत्ता पहुंचने में। <laughs> उसमें सलील चौधरी म्यूजिक डायरेक्टर और जनाब स्क्रीन पे राइटर उस दौर के और एक और लोग, हम चले गए वहाँ पर। बहुत अजीब कैफियत में रहे। सुबह सुबह बल्लासानी उठते थे और विक्टोरिया मेमोरियल के राउंड लेते थे रिक्शा पर एक मोटे से आदमी को बिठाकर। ये डिवोशन आर्ट के लिए। और वो घूमते थे, क्लाइमैक्स में उनको भागना है घोड़े के साथ में, ये काम करते थे। पिक्चर कामयाब हुई, बेहतरीन फिल्म बनी। उसके बाद एक फिल्म उन्होंने शुरू की, नौकरी। तो मुझे बुलाया और कहा कि बेटा इसमें एक गेस्ट artist का रोल करना है। मैंने कहा वो क्या होता है दादा? कहने मेहमान कलाकार। मैंने मेहमान क्या, मैं तो आपका बच्चा हूँ, आपका घर का हूँ। कहने नहीं ऐसे मीना कुमारी ने किया था ना दो बीघा ज़मीन में, लोरी गाई थी। मैंने कहा नहीं दादा मैं इतना बड़ा कहाँ हूँ। क्या नहीं बेटा तो इसके अंदर एक करोगे ना? मैंने कहा हाँ दादा कैसे, कौन सी रेल से जाना है? कहते रेल से नहीं, अब हवाई जहाज़ से जाना है, मेरे साथ चलोगे? मैंने कहा हाँ दादा चलेंगे।
वाह।
हवाई जहाज़ में मुझे ले गए कलकत्ते और वहाँ जाकर एक छोटा सा टुकड़ा था, वो ज़रा सा सीन था। वो किशोर कुमार आते हैं, मैं कहता हूँ पॉलिश करवाएगा? तो कहना क्या कि है अरे जूतों पे इतनी गर्द जमी हुई, पॉलिश क्या करवाऊँ, खाने को पैसा नहीं है। अब तो कहीं देखा मैंने दो बीघा ज़मीन में काम किया क्या, इतना ही सा सीन था। <laughs> उसके बाद उन्होंने पाँच हज़ार के बड़े बड़े नोट हज़ार हज़ार के मुझे दिए और हवाई जहाज़ से मुझे वापस भेजा।
वाह।
देखिए तो ये शेर व शायरी की आप बात कर रहे थे, उससे कितना फ़र्क पड़ता है artist के फिल्मदी डायलॉग पर क्या असर पड़ता है।
वाह। जी जी जी।
मैं मिसाल दूं, उसी दो बीघा ज़मीन में मैं बूट पॉलिश कर रहा हूँ कलकत्ते की सड़क के ऊपर। अब वहाँ पर कुछ सीन थोड़ा डल हो रहा था, एक गैप आ रहा था। तो मैंने कहा दादा इसमें एक गाना गा दूँ। कहने क्या गाना गाओगे बेटा, कोई फिल्मी गाना नहीं चाहिए। मैंने कहा नहीं फिल्मी तर्ज पर है। और रतन की एक धुन थी, दिल के जिया भरमाए के चले नहीं जाना, ये गाना था।
जी।
मैंने कहा मैं यूं कहता हूँ, कलकत्ते में आए के पॉलिश ना कराए के चले नहीं जाना, ओ बाबूजी चले नहीं जाना।
अच्छा।
ओए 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 ओ, इतना खुश हुए, चूम लिया उन्होंने। मुझे याद आया कि मैंने उन उन शायरों को पढ़ा था, तो मैं ये कर सका, वरना कैसे करता।
वाह। सही कहा। कलकत्ते का ताल्लुक गालिब से भी बहुत था।
बहुत खूब।
कलकत्ते का जो जिक्र किया तूने हमनशी, एक तीर मेरे दिल पे वो मारा कि हाय हाय।
हाँ
JAGDEEP JI, बेदी साहब ने कई फिल्मों में हिदायत भी दी है, कई फिल्मों में मुकालमे भी लिखे हैं, कई फिल्मों में स्क्रिप्ट भी लिखी है।
जी। जी जी। जी जी।
और बेदी की फिल्मों में खूबसूरती ये थी मुकालमों में कि उर्दू की चाशनी होती थी।
उर्दू है ही ऐसी चीज़।
जी।
उर्दू मुझे अच्छा लगा, उसने हर Literature को, आ, संस्कृत के, अरबी के, फारसी, कहाँ कहाँ सब चीज़ों को निचोड़ कर एक ऐसा छत्ता बनाया शहद का, जैसे फूल से मक्खियाँ ले लेकर आती हैं ना, उस तरह उर्दू, उर्दू वो ज़बान है, लश्कर की ज़बान है, हर एक की ज़बान है, हर एक की चाहत है।
जी। वाह।
और अमीर खुसरो साहब से उन्होंने कहा था, निज़ामुद्दीन बाबा साहब ने, कि वो खुसरो कुछ ऐसी ज़बान बनाओ, कुछ ऐसी ज़बान बनाओ कि जिसमें बढ़ावा हो, भाईचारे का, भाईचारे का बढ़ावा मिले।
अवामी बोली की मोहब्बत की,
ये इस नीयत से बनी थी ज़बान, इसमें वो बरकत है उन बुजुर्गों की, वो खुलूस है।
उनका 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 लहजा कि गौरी सोई सेज पर, मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने, सांझ भई चौदेस।
मुख पर केस। आ
ये उर्दू है सदियों की तारीख़, इसको ज़माने लगे हैं यहाँ आते आते, नहीं खेल ऐ दाग यारों से कह दो कि आती है उर्दू ज़बां आते आते। JAGDEEP साहब, फ़िल्मों में कुछ मुकालमे शेरों की तरह मशहूर हुए हैं, जैसे फ़िल्म पाकीज़ा में कमाल अमरोहवी का डायलॉग, आपके पाँव बहुत हसीन हैं, इन्हें ज़मीन पर नहीं रखिए मैले हो जाएंगे,
जी जी, आपके पाँव बहुत हसीन हैं, इन्हें जमीन पे न रखिएगा, मैले हो जाएंगे।
मैले हो जाएंगे। या फिल्म वक्त में अख्तर ईमान साहब का डायलॉग था कि जिनके घर शीशे के होते हैं, हाँ शीशों के होते हैं, वो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेंकते।
चिनॉय सेठ, चिनॉय सेठ, जिनके घर शीशे के हुआ, ये कुछ बहुत खूब। जैसे कि मेरा
तो इन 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 डायलॉग में JAGDEEP JI सिर्फ अल्फाज की ही खूबसूरती नहीं है, इसमें अदायगी का अंदाज़ भी शामिल है।
बहुत ज़रूरी है वो तो।
और आप इस फ़न के माहिर हैं। मैं ये चाहता हूँ कि आप इस अदायगी के बारे में मुकालमों की कुछ रोशनी डालें।
आप राइटर हैं, कोई मुकालमा दीजिए मुझे।
एक बहुत म-, म-, सामने का है, मुझे आपसे मोहब्बत है।
मुझे आपसे मोहब्बत है, मुझे आपसे मोहब्बत है,
वाह
मुझे आपसे मोहब्बत है, मुझे आपसे मोहब्बत है,
वाह,
मुझे आपसे मोहब्बत है। ये पॉज जो था सोचने का था, ऐसी चीजें होती है, कई आएंगे।
इसमें पूरे नौरस आ गए।
अब ये तो एक मिसाल थी, छोटी सी मिसाल थी।
जी हाँ, जी हाँ,
अब जैसे आपने कहा ना मशहूर हुए तो कॉमेडी में मशहूर हुए ना, दो रुपये में सारा जंगल खरीदोगे, ये चलो निकलो यहाँ से, कि जाने कहाँ कहाँ से आ जाते हैं साले।
हाँ,
साले भी है वहां पर। एक थी, एक कैरेक्टर था soorma bhopali का, बड़ा मशहूर हुआ Sholay में, लेकिन ये लहजा है, लहजा है।
very very correct, very correct.
तो जावेद से मैंने पूछा यार, वो, वो मिमिक्री करते थे, मैंने कहा यार ये क्या ज़बान है, बताना मुझे।
जी जी
एक फिल्म में हम काम साथ कर रहे थे काम, वो राइटर थे, मैं कॉमेडियन था।
जी जी,
तो ये भोपाल की औरतों की ज़बान है, आदमियों की नहीं है।
अच्छा अच्छा,
वो है ना कि सूरमा भाई, उन्होंने भागने की बहुत कोशिश की होगी, अब ये औरतों की ज़बान है।
हाँ,
बहुत कोशिश करी, बहुत कोशिश करी, मगर ये भागने दूं तो भागे साले। तगड़ा जो निकला, निकला है तो दिया उल्टे हाथ का रैंपटा कि जाते किधर। लंबू जो निकला है तो पकड़ के, पकड़ के खींचिए टांग के फोन ए फ्रेंड के जनता की आवाज।
वाह वाह
<laughs> ये बड़ा मशहूर डायलॉग था और ये एक रियल कैरेक्टर था भोपाल का, ये किसी और उसमें मैं आपको बताऊंगा। तो ये हकीकत का कैरेक्टर है, जो हकीकत से लिए जाते हैं वो बड़े मशहूर हुआ करते हैं, वो किरदार, वो रोल।
वाह, जा
और मुझे इस बात पर गुरुदत्त जी याद आ गए कि उन्होंने साहिर साहब की एक तलखियाँ किताब थी, तो मैं एक फिल्म में काम कर रहा था आर पार में, तो गुरुदत्त जी ने कहा कि अबरार मैं चाहूँ, हालांकि उन्होंने दूसरी फिल्म मेरे साथ शुरू की थी यार, वो स्क्रीन पर पूरा एक पेज आया था, यार प्यार था उनका, बहरहाल वो नहीं बनी।
ज़ाहिर है। जी हाँ, शेरी मजमुआ। जी जी जी,
तो उन्होंने कहा कि मैं अबरार चाहता हूँ कि तलखियाँ पर एक फिल्म बनाऊँ। तो अबरार साहब ने कहा फिल्म बनी, क्या तलखियाँ पे फिल्म बनाना है, देवदास कर लीजिए कहानी।
प्यासा की कहानी देवदास कर लीजिए। अब आप गौर से देखिए प्यासा, तो Literature को आप ले आइए घुमा कर, जैसे एक शेर है, फूल पर कहा, उन्होंने कहा, इन्होंने कहा, इन्होंने कहा, इन्होंने यूं कहा, उन्होंने यूं कहा, सौ ने कहा, दस बेहतरीन थे, पांच बहुत अच्छे थे, एक लाजवाब कर गया।
वाह वाह
तो कितना प्यार एक एक बंगाली को उर्दू से था।
वाह। वाह।
तलखियाँ बुलाओ, हिंद के रहबरों को बुलाओ, ये मंजर, ये कूचे, ये गलियां दिखाओ।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
एक बंगाली आदमी कह रहा है, आहा क्या मीठी जबान है उर्दू। माता चाहता हूँ कि मैं कहीं और मुड़ गया। <laughs> फरमाइए जी।
नहीं, अच्छी तरह मुड़े आप, और आप इस तरह से इस तरह मुड़ते हैं कि दूसरे सुन, देखने वाले और सुनने वाले भी आपके साथ मुड़ जाते हैं।
मोड़ से मुझे उर्दू बाज़ार याद आ रहा है और बाज़ार से मुझे ज़ौक़ साहब का कि कुछ दो शेर याद आ रहे हैं कि दुनिया में हूँ, दुनिया का ख़रीदार नहीं हूँ।
जी जी
ये कैसे हो सकता है?
वाह।
दुनिया में हूँ, दुनिया का ख़रीदार नहीं हूँ, बाज़ार से गुजरा हूँ, तलबगार नहीं। इस खाने हस्ती से, इस खाने हस्ती से गुजर जाऊंगा बेलौस।
लेकिन वो जी वाह।
कैसे गुजर जाएंगे बेलौस?
हाँ।
साया हूँ फ़कत, नक्श ब दीवार नहीं। ऐसे ऐसे लोग आएंगे, चले जाएंगे, उर्दू वहीं रहेगी, अदब वहीं रहेगा, ये दुनिया यूं ही चलती जाएगी, मगर यादें रह जाएंगी।
वाह। ज़ौक़ साहब ने सही फरमाया कि गुज़रा हूँ लेकिन ख़रीदार नहीं हूँ, लेकिन हमारे उर्दू बाज़ार की चमक दमक ऐसी है कि हर किसी को अपनी अपनी जेब के हिसाब से कुछ न कुछ ख़रीदना पड़ेगा। ये थे तंज़ो ज़राफ़त की तारीख़ के एक ज़िंदा किरदार जनाब jagdeep साहब। jagdeep ने अपनी अदाकारी को अदब की फ़नकारी बनाया है। हम वादा करते हैं कि उर्दू बाज़ार में इसी तरह की अज़ीम शख्सियतें अपने अपने फ़न की बड़ी शख्सियतें सामने आएंगी और उर्दू के ताल्लुक़ से अपनी मोहब्बतों का इजहार फरमाएंगी। शुक्रिया jagdeep साहब, आप यहाँ पर आए, आपने ज़हमत फरमाई, मेरी बात सुन ली, मेरी बात मानी, इनायत करम, शुक्रिया, मेहरबानी।